नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर। हेलो।
हेलो। न- नमस्ते सर।
हाँ नमस्ते, कौन?
सर मैं अंजू बोल रही हूँ।
हम्म।
सर मैं ये पूछना चाहती थी कि ये जो जूनियर वाली aded Junior की वैकेंसी है 2021 वाली।
आपकी आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही है, थोड़ा सा हट जाइए, आसपास शोर है।
सर ये जो 2021 में aded Junior की 1504 वाली वैकेंसी थी, ये कब क्लियर होगी?
हम्म।
बड़ा टेंशन हो रहा है।
वो वाली, हाँ, ये जो अ, शिक्षक सेवा चयन आयोग है, उसका गठन होना है।
जी। जी।
और जो अभी लेटेस्ट जानकारी है वो कि अप्रैल में गठन हो जाएगा।
जी।
तो संभवतः मांग चलिए कि जो है आ, उसका जुलाई तक होगा।
जो वो वैकेंसी जुलाई तक क्लियर होगी?
हम्म हम्म एग्जाम हो गया है ना?
हाँ, एग्जाम तो हो गया है मेरा, संस्कृत सब्जेक्ट से था।
हम्म रि- हाँ, रिजल्ट अभी आना है या आ चुका?
नहीं, रिजल्ट आ चुका है, फिर से जो फॉर्म वॉर्म भराया जाता है वही करना है, लेकिन कुछ पता ही नहीं चल रहा है क्या कर रहे हैं।
क्योंकि अब आगे जो कुछ भी होना है, जितनी भी भर्तियाँ जो भी होंगी, शिक्षक सेवा चयन आयोग नया आयोग जो है बनाया जा रहा है। पहले अ, शिक्षा विभाग में अलग अलग भर्तियाँ जो भी आती थी, अलग अलग आयोग थे, उसके अलग अलग विभाग था।
जी।
बेसिक शिक्षा अलग अपनी भर्ती कर रहा था, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग जो है वो अलग कर रहा था।
जी।
अब जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है उसमें प्री प्राइमरी से लेकर के इंटर तक
जी।
जो है अ, शिक्षा वो RTE_Act के दायरे में ला दिया गया है। तो ये पूरा प्री प्राइमरी से लेकर के इंटर तक को एक आयोग के अंडर में किया जा रहा है।
जी।
तो अब आगे जो कुछ भी होना है ये नया आयोग ही करेगा। इसी वजह से न tgt pgt हो रहा है, 2021 में आया था ना टीजीटी, वो भी नहीं हो रहा है, वो भी पेंडिंग है।
जी। जी।
और ये जूनियर एडिट वाला भी पेंडिंग है।
जी।
और एक आया था आंगनवाड़ी का करीब तिरसठ हजार ऐसे कुछ आया था, वो भी उसका भी कुछ पता नहीं है अभी तक।
जी सर।
तो ये सब कुछ जो पेंडिंग है इसी वजह से रुका हुआ है कि अब जो है नया आयोग जो गठित होगा, अध्यक्ष और अन्य सदस्य वगैरह चुने जाने हैं, तो जब वो हो जाएगा उसके बाद वो आयोग ये सारे काम करेगा।
जी।
तो इस वजह से रुका हुआ है, चूँकि 2022 में चुनाव था।
जी सर।
तो अ, चुनाव होने के कारण जो है चीज़ें पेंडिंग रह गई थी और चुनाव हो जाने के बाद जो है तुरंत वो चीज़ें हो नहीं पाई हैं।
जी।
तो धीरे धीरे काम आगे बढ़ रहा है। अ,
जैसे सर अभी आनंद किरण सर जो थे ना, किरण यही तो ना था वो अ, जैसे बीस तारीख तक डाटा मांगे हैं अ, कॉलेजों से, तब इसके बाद अभी प्रक्रिया नहीं शुरू होगी जब अभी मांग रहे हैं तो।
हम्म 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 हम्म, अभी तो आ, डाटा जुटाया जा रहा है।
जी।
आ, हर तरह का डाटा जुटाया जा रहा है, कहाँ कहाँ कौन कौन से पद खाली हैं। हम्म, तो आप उम्मीद कीजिए कि जुलाई से पहले ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी, ठीक है।
जी सर। जी।
तो इस समय जो कुछ भी चल रहा है उससे रिलेटेड जानकारी लेते रहिए, अपडेट रहिए। हम्म।
जी।
पहले हो जाता है तो अच्छी बात है, लेकिन मुश्किल है। अभी तो आयोग का गठन होना है, उसके बाद सब कुछ शुरू होगा, तो उम्मीद कीजिए जुलाई, जुलाई से पहले की उम्मीद मत कीजिए।
जी सर। जी।
ठीक है, तो आयोग के गठन पर नज़र रखिए, उससे संबंधित जो भी न्यूज आता है तो उसके गठन होने के बाद ही होगा।
जी। जी सर। सर मैं इसे संस्कृत सब्जेक्ट से इकहत्तर पॉइंट कुछ बन रहा है गुणांक, तब इतने पे हो जाएगा कि नहीं?
हम्म। हम्म।
मेरिट इतना डाउन आ सकती है।
कोई भी एग्जाम होता है तो उस पर डिपेंड करता है कि कितने कैंडिडेट्स ने जो है फॉर्म भरा है, पद कितने हैं और एग्जाम का पेपर कैसा था।
जी। जी।
हम्म।
जी।
तो ये कई फैक्टर होते हैं जो कि मिलकर के तय करते हैं कि रिजल्ट कहाँ जाएगा, कोई कंफर्म अभी नहीं कह सकता।
जी सर।
क्योंकि अ, सीट जितने भी हैं, मान लेते हैं कि उसमें अ, आप जहाँ तक अपना कैलकुलेट कर रही हैं, आपसे ऊपर वाले ज़्यादा होंगे तो आपका नहीं होगा।
जी।
मान लेते हैं आपसे ऊपर वाले ज़्यादा नहीं हुए, सीट की तुलना में कम हुए, तो आपका हो जाएगा।
जी। जी।
कई फैक्टर काम करेंगे ना वहाँ पर, तो इसलिए आप अपना काउंट कर लीजिए, जोड़ लीजिए कितना बन रहा है आपका, लेकिन उससे निष्कर्ष अभी मत निकालिए।
जी। हम्म।
सब कोई अपना अपना निष्कर्ष निकाल रहा है, लेकिन वास्तविक आंकड़े किसी के पास तो है नहीं। जो कैंडिडेट ने एग्जाम दिया है वो अपना सिर्फ जानता है कि हमने क्या किया है, मेरा कैसा एकेडमिक वगैरह हर चीज़ है।
जी। हाँ। जी।
वो हर व्यक्ति अपना बता सकता है। और अगर आप फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर कहीं पर भी पढ़ेंगी तो वहाँ पर गिने चुने लोग अपना लिख रहे हैं, बता रहे हैं, उससे तो कोई कैलकुलेशन जो है हो नहीं सकता, किया नहीं जा सकता।
जी। और जैसे सब्जेक्ट का भी नहीं पता, जैसे किस सब्जेक्ट में कितना सीट है ये भी नहीं डिसाइड है अभी।
वही वही सारी चीजें हमने कहा ना कि कई फैक्टर हैं, कोई एक दो फैक्टर नहीं है।
हाँ।
अब पता चला कि आपने कहीं फेसबुक पर कोई चीज लिखा, लोगों से पूछा, अब वहां पर लोग नेगेटिव आ गए, उल्टा सीधा लिखने लगे, तो आपको भी निराशा होगी कि लोग ऐसा ऐसा बोल रहे हैं, मेरा इतना नहीं हो पाएगा।
जी। जी सर।
हो सकता है कि वो गलत हों।
जी। हम्म।
तो कौन क्या लिख रहा है, कौन क्या बोल रहा है, किसी के ना सुनिए ना खुद से अभी कोई अनुमान लगाइए कि क्या होगा क्या नहीं होगा।
जी।
बस ये कि आपने एक काम कर लिया, तो कहा गया ना कि कर्म कीजिए, फल की चिंता मत कीजिए, क्योंकि वो फल आपके हाथ में नहीं है।
जी। जी। जी।
वो फल जो है वो अब आपने तो अपना कर्म कर लिया, अब रिजल्ट जब डिक्लेयर हो चुका है, जब फाइनल ज्वाइनिंग होने लगेगी, जो लिस्ट में मेरिट बनाया जाएगा, उसमें कई फैक्टर हैं।
जी।
वो तो बनाने वाला काम, ज्वाइनिंग देने वाला काम विभाग का है, वो जब करेगा तभी आपको पता चलेगा।
जी। हाँ सर।
अब जो है आपके हाथ में क्या है वो देखिए, अब आगे क्या होने जा रहा है, और कौन सी भर्ती आ रही है, और कौन से एग्जाम दे सकते हैं, और क्या पढ़ाई बाकी करना है, तैयारी करना है। जब तक नौकरी हाथ में ना आ जाए तब तक जो है एग्जाम देते जाइए और फिर आगे वाले एग्ज़ाम की तैयारी शुरू कर दीजिए एक एग्ज़ाम देने के बाद।
जी। सर जैसे ये इक्यावन हज़ार वाली जो वैकेंसी आएगी तो आप जैसे भेजते हैं कि टेट के में टेट के आधार पे होगा तो उसमें सुपर टेट भी कराया जाएगा?
एक मिनट एक मिनट कंफ्यूज हैं आप। सुपर टेट जो हो रहा है, भविष्य में वो होता रहेगा।
जी। जी।
कुछ मुद्दे हैं पुराने पेंडिंग पड़े हुए, जिनका कोई हल अभी तक नहीं निकला है। उन मुद्दों को हल करने के लिए गवर्नमेंट राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत जो पद खाली हैं, लाखों पद, उन पदों पर पुराने कैंडिडेट्स को नियुक्ति वर्षवार देने जा रही है, वो अलग मैटर है।
जी।
और इक्यावन हज़ार या संतानवे हज़ार या जो भी पद पर सुपर टेट आएगा, वो जैसे उनहत्तर हज़ार हुआ है, ऐसे आगे होता रहेगा।
जी। जी। जी।
वो अलग है, ये अलग है।
जी। सर जैसे आप अभी कल भेजे थे कि जो उनहत्तर हज़ार में कुछ जैसे बच्चे हैं, ये लोग जो अभी तक नहीं हुए हैं, जैसे संपूर्ण समायोजन में उनका हो जाएगा, जैसे हमारे हस्बैंड का मेरिट डाउन हो, था नहीं हो पाया तो समायोजन हो जाएगा?
हम्म। हम्म। तो उनहत्तर हज़ार में उन्होंने फॉर्म भरा था ना?
जी, पास भी थे, सत्तानवे नंबर था उनका।
हाँ, तो जब वो उनहत्तर हज़ार में फॉर्म भरे हैं, इसका मतलब है कि वो टेट पास हैं प्राइमरी वाला।
जी।
इसका मतलब है कि उन्होंने बीएड या डीएलएड कुछ किया होगा पहले से।
बीएड बीएड किए हैं।
तो जो है पुराने मुद्दे अभी हमने बताया ना कि पुराने बहुत सारे मैटर हैं और लाखों पद खाली हैं जो कि सालों से खाली हैं, जिन पर भर्ती नहीं हुई है। आपने सुना होगा कि शिक्षा मित्र जब समायोजन रद्द हुआ था, कोर्ट में मैटर चल रहा था, उस समय जो अखिलेश सरकार थी उन्होंने कोर्ट में बताया था कि जो है समायोजन रद्द मत कीजिए, मेरे पास चार लाख से ज़्यादा पद और हैं।
जी। जी।
तो ये अड़सठ हज़ार उनहत्तर हज़ार तो समायोजन जो रद्द हुआ था उसके पद हैं।
जी सर।
जो उन्होंने लिखित में कोर्ट में बताया कि चार लाख से ज़्यादा पद और हैं, वो पद पर भर्ती अभी तक तो आई नहीं है।
जी।
और ये सारी चीज़ें पुरानी ही चल रही हैं और नई भर्ती कोई आई नहीं है। हर साल लगभग दस हज़ार टीचर रिटायर होते हैं, तो ये सब मैटर पुराने हो गए।
हाँ।
पाँच छः सालों में और भी टीचर रिटायर हुए और पद खाली हुए।
जी सर।
अभी प्रमोशन की भी बात चल रही है, प्रमोशन होगा तो भी पद खाली होगा।
हाँ। हाँ।
न जाने कितने लोग रिटायर हुए, प्रमोशन होगा तो पद खाली होगा। पहले से चार लाख से ज़्यादा पद खाली हैं, इसके बाद न जाने कितने लोग जो है अन्य भर्तियों में चले गए होंगे, किसी का डेथ हो गया होगा, कई फैक्टर हैं।
हम्म।
तो पाँच छः लाख पद खाली हैं और वो सारे पद भरने हैं 2023 में ही।
हम्म। जी।
तो 2023 में ही इतने सारे पद भरने हैं, तो जो सुपर टेट आना है वो अलग मैटर है, वो नए लोग उसमें अपना देते रहेंगे जिनको देना होगा।
जी। जी।
पुराने लोग हैं जो भी बीएड, बीटीसी, डीएलएड या जो भी टीचर कोर्स किए हुए हैं और प्राइमरी का टेट पास कर चुके हैं, उन सबको जो है वर्षवार चरणबद्ध लेने की तैयारी है।
जी।
केंद्र सरकार इसकी घोषणा करेगी। अभी 29 जुलाई 2023 में, इसी 2023 में 29 जुलाई को राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू हुए तीन वर्ष होने जा रहा है पूरा।
जी। जी।
तो संभावना जो अभी बन जताई जा रही है, बताई जा रही है कि उसी के आसपास जो है घोषणा होगी। हो सकता है पहले घोषणा हो जाए या हो सकता है 29 जुलाई को ही घोषणा हो या हो सकता है उसके आगे पीछे जब भी, तो केंद्र सरकार घोषणा करेगी तो जो शिक्षा मित्र हैं, TET PASS हैं, वो प्राइमरी में हो जाएँगे, जो TET PASS नहीं है वो चले जाएँगे प्री प्राइमरी में, तो उनके जाने से भी पद खाली होगा।
जी। हुँ। जी सर। जी सर।
लाखों पद पहले से खाली हैं, प्रमोशन से पद खाली होगा, वो स- जो भी पद खाली हैं 5-6 लाख, वो सारे पद भरने हैं।
हुँ।
तो उस उनकी तैयारी है कि जो भी TET PASS कैंडिडेट हैं, बीएड, बीटीसी, डीएलएड जो भी किए हैं, इनको जो है पुराने वालों को, पीछे वालों को, सबको ले करके पीछे वालों को नियुक्ति दे दिया जाए।
जी।
आपको याद होगा पहले लोग बीटीसी करते थे और उनको जो है अ, हर साल न भर्ती आती थी और ले लिया जाता था बिना किसी परीक्षा वरीक्षा के, मेरिट पर ही।
जी। जी। हाँ सर। हाँ।
तो लाखों पद भरने हैं, उसी प्रक्रिया से मेरिट के ही आधार पर लेने की तैयारी है। और ये मान के चलिए कि अ, जुलाई के ही आ- आगे पीछे ये सब होना है, नए सत्र में होना है, तो अप्रैल से नया सत्र शुरू हो रहा है।
जी, जी।
हाँ, तो आपके अ, हसबैंड जो हैं उनका भी हो जाएगा।
जी, कब तक तब ये वाला होगा जो जैसे संपूर्ण समायोजन वाली बात है?
केंद्र सरकार की ये योजना है, 2 यू अ, पैरेलल शासन चलता है, एक केंद्र और एक राज्य का शासन है, जानती हैं ना?
जी। जी, हाँ सर।
तो केंद्र की योजनाएँ होती हैं कुछ, कुछ राज्य की योजनाएँ होती हैं, कुछ योजनाएँ केंद्र की होती हैं, राज्यों को करनी होती हैं, दोनों कुछ मिल कर के करते हैं।
जी।
तो जब भी आप अ, जो है उम, सरकारी डाटा देखेंगी, जो आँकड़े आते हैं भर उम, पदों के, तो उनमें 2 तरह के आँकड़े आते हैं, राज्य के पद और समग्र शिक्षा अभियान के पद।
जी। जी सर। हुँ।
तो जो समग्र शिक्षा अभियान वाला पद है वो केंद्र सरकार की योजना के तहत आते हैं, ठीक है?
जी। हुँ। अच्छा सर।
तो केंद्र सरकार पूरे भारत के सभी राज्यों में जो भी पद खाली हैं, करीब-करीब जो है प्राइमरी में ही 15-20 लाख पद खाली हैं।
हुँ। जी। जी।
2019 या 2018 में जब आँकड़ा आया था तो उस समय करीब 13-14 लाख था।
जी।
जिसे हमने शेयर भी किया था उस समय जो आँकड़ा जुटाया गया था। अब जो है एडमिशन भी बढ़ा है और नए स्कूल भी खुले हैं और जो है सालों से पद भरे नहीं गए हैं, तो वो भी सारे पद तो अब तो बढ़ गए होंगे, बहुत सारे लोग रिटायर वगैरह हुए हैं तो।
हाँ। जी। हुँ।
तो अभी वो सारी भर्ती होगी और केंद्र सरकार घोषणा करेगी और केंद्र सरकार घोषणा करेगी तो उम्मीद ये की जा रही है कि 29 जुलाई को जो है 3 वर्ष पूरा हो रहा है राष्ट्रीय शिक्षा नीति को और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत ही ये सब चल रहा है।
जी। जी।
तो या हो सकता है उसी दिन घोषणा हो या हो सकता है उससे पहले कभी हो जाए या उसी का मतलब उ- जुलाई को आप सेंटर पॉइंट मान लीजिए, जुलाई के इर्द-गिर्द नए सत्र में होना है, नया सत्र अप्रैल से है, तो अप्रैल की तो उम्मीद नहीं कर सकते।
हुँ।
और फिर इसके बाद गर्मी की छुट्टियाँ भी आ जाती हैं।
जी। हाँ।
तो अब या तो जुलाई के शुरू में कर दें या जुलाई के लास्ट में कर दें, लगभग यही मान के चलिए 1-2 महीना, 3 महीना यही जो समय है इसी में होना है घोषणा।
जी, जैसे ये जूनियर वाला जैसे क्वालीफाई हो हुए हैं, तब से सर जैसे कुछ पढ़ने का मन ही नहीं करे, ये होता है कि जैसे इसी में हो जाएगा और कुछ जैसे मन नहीं मन ही नहीं लगता और कोई वैकेंसी भी नहीं आ रही है।
आपने टाइम टेबल बनाया है?
हाँ सर।
तो टाइम टेबल को 2-3 कॉपी बना करके किचन में, कमरे में, यहाँ-वहाँ लगा दीजिए, फ्रिज के दरवाजे पर लगा दीजिए, अलमारी के दरवाजे पर लगा दीजिए, वो आपको बताता रहे हर वक़्त कि आपको कब-कब पढ़ाई करना है, कौन-सा सब्जेक्ट पढ़ना है।
जी।
तो आप मोटिवेट रहिए हमेशा, आपने जो कर लिया, जो पीछे एग्ज़ाम दे लिया, अब उसमें तो आपको कुछ करने को बचा नहीं है।
नहीं।
अब उसमें आपने जो भी उस वक़्त किया, सही किया, गलत किया, कम किया, ज़्यादा किया, अब उसमें तो नहीं परिवर्तन कर सकते।
जी।
तो आप अगर तैयारी करेंगी, पढ़ाई करेंगी, तो जो आगे भर्ती आने वाली है, जो फ़ॉर्म आएँगे, अगर आपको भरना होगा, तो क्या वो आने के बाद एग्ज़ाम वो तैयारी करेंगी?
जी।
तैयारी तो पहले से करना होता है ना?
हाँ सर।
तो तैयारी तो कंटिन्यू कीजिए, आप अपना टाइम टेबल बनाइए, कब-कब, क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ना है, ठीक है?
जी।
और उस टाइम टेबल को घर में इतने जगह लगा दीजिए कि आप चाहे जहाँ जाइए, वो आपकी आँखों के सामने रहे कि सुबह कितने बजे उठना है और कौन-कौन सा सब्जेक्ट कब-कब दिन में पढ़ना है।
जी। जी।
कितना समय पढ़ना है। तो अपने आप को खुद से अ, मोटिवेट करते रहिए, मोटिवेशन कहीं और से नहीं मिलता, खुद को मोटिवेट करना पड़ता है, एनर्जी देनी पड़ती है।
जी। जी।
तो खाना अ, कब खाती हैं? जब भूख लग जाती है तब जाती हैं बनाने या समय पर बना कर रख लेती हैं, भूख लगने पर खाती हैं?
नहीं। हाँ सर, पहले बना के रख लेते हैं।
पढ़ाई भी पहले ही करेंगी ना, एग्ज़ाम सर पर आ जाएगा बिल्कुल तब तो नहीं होगा।
जी।
अभी आपने दिया है एडेड वाला तो तैयारी पहले से बहुत सारी रही होगी, एग्ज़ाम का फ़ॉर्म भरी होंगी, उसके बाद रिवीजन की होंगी, तब तो एग्ज़ाम दी होंगी ना?
हाँ सर।
तो फ़ॉर्म भरने के बाद तो रिवीजन होता है ना?
जी, जी।
तो पढ़ने के लिए आप कोई भी एग्ज़ाम देंगे, चाहे मान लेते हैं सुपर टेट देना हुआ या जूनियर की भी भर्ती अभी आने वाली है, जूनियर में सिर्फ़ प्रमोशन नहीं होगा, जूनियर की भर्ती भी आएगी गवर्नमेंट का, ये एडेड का था ना?
हाँ सर।
अभी गवर्नमेंट का भी आना बाकी है जूनियर का।
जी।
वो भी सुपर टेट जैसा ही एग्ज़ाम होगा।
जी, जी।
तो वो जो सुपर टेट का सिलेबस था, जो आपने aded Junior में उम, पढ़ाई किया, वही सब फिर से जो है उठा करके पढ़ जाइए कि हमको दोबारा खत्म करना है। ये सोच लीजिए कि जो है हमको जो है 2 महीने बाद एग्ज़ाम देना है।
जी। हाँ, हाँ।
अपने आप को टारगेट दीजिए ना कि हमको 1 महीने में पूरा फिर से पढ़ के खत्म करना है, 2 महीने में पढ़ के पूरा खत्म करना है, तब तो मन लगेगा ना।
जी, जी, जी।
अब ये सोचिए कि फ़ॉर्म भर लेंगे तभी हम जो है पढ़ने में मन लगेगा, तभी पढ़ना शुरू करेंगे, तो कैसे होगा पढ़ाई?
हाँ, तैयारी नहीं हो पाएगा।
हुँ, कुछ सब्जेक्ट ऐसे होंगे जो आपको बहुत अच्छे लगते होंगे, बहुत अच्छे से तैयारी होगी, कुछ ऐसे होंगे जिनमें जो है मन नहीं लगता होगा, वो अच्छे से नहीं तैयार होंगे।
जी।
फॉर एग्ज़ाम्पल ले लेते हैं मैथ, मैथ कैसा है आपका?
मैथ तो बहुत वीक है सर।
वीक है?
जी।
तो मैथ को आप ये ठान लीजिए कि हमको जो है पर डे 1 घंटा मैथ पढ़ना है, क्लास 3 की बुक खरीद लीजिए, 3 की बुक पूरी पढ़ जाइए, एक-एक शब्द उसमें पढ़िए जो जो लिखा है, एक-एक सवाल लगाइए जो उसमें है।
जी।
फिर 3 की खत्म करने के बाद क्लास 4 की शुरू कर दीजिए, 3 की बुक जो है हफ़्ता 10 दिन में खत्म कर लेंगी।
जी सर। जी।
और इंग्लिश मीडियम वाली खरीदिएगा, हिंदी मीडियम वाली नहीं, इंग्लिश में जो बुक आती है मैथ की, वो फ़ायदा होगा।
हाँ, हाँ सर। जी।
एक तो मैथ भी सीखेंगी और दूसरा इंग्लिश भी सही होगा, इंग्लिश पढ़ेंगी, नहीं आएगा तो मोबाइल उठाएँगी, उसका अ, अर्थ खोजेंगी, इस इसका शब्द का क्या मतलब होता है, ये सवाल में क्या करना है, नहीं समझ में आ रहा है।
जी। जी। हुँ। जी, जी।
तो 2 फ़ायदे होंगे, एक तो इंग्लिश लैंग्वेज सीख जाएँगी, पढ़ने की आदत हो जाएगी और दूसरा मैथ और मैथ कोई सब्जेक्ट जब नहीं आता है, टफ लगता है, तो उसको हायर लेवल का नहीं पढ़ाई किया जाता है, नीचे से शुरू किया जाता है।
जी, सर। जी। जी, सर।
तो क्लास 1-2 में तो कुछ ख़ास होता नहीं है, पढ़ना चाहें तो 1-2 की भी पढ़ लीजिए, नहीं तो क्लास 3 से उठाइए और एक-एक लाइन, एक-एक शब्द उसमें जो लिखा है पढ़ते जाइए।
नहीं। जी। जी।
का भी मतलब जो किताब में थ्योरी लिखा होता है, वो भी इम्पोर्टेंट होता है, उसको जब पढ़ेंगी तो नियम पता चलेगा क्या-क्या नियम होते हैं।
जी, सर। जी। जी, जी।
उसको पढ़ जाइए, उसके बाद सवाल लगाइए, हर प्रैक्टिस सेट जो है उसमें जो भी एक्सरसाइज़ दिया है पूरा करते जाइए। 3 का कर लीजिए, 4 का कर लीजिए, 5 का, 6 का, इस तरह से करते हुए 7 तक चले जाइए, 8 तक चले जाइए, मैथ आसान हो जाएगा।
जी। जी। जी, सर।
नीचे से ऊपर जाइए, मैथ हो जाएगा। तो मोटिवेट खुद को कीजिए, पर डे अपने आप को चैलेंज दीजिए कि हमें इतना पढ़ना है, इतना ये काम करना है।
जी, सर।
हुँ, और कुछ?
नहीं सर, बस यही पूछना था, जूनियर वही वाले जैसे मन लगा रहता है उसी में, जानते हैं सब लेकिन सब कुछ देते हैं।
सब अब सब अभी पेंडिंग है, tgt pgt का अभी देखिए एग्ज़ाम नहीं हो रहा है।
ये तो सर जो 2021 वाला था टीजीटी वो तो क्लियर हो गया ना वो कि नहीं हुआ है?
नहीं, अभी पेंडिंग है। अभी तो अभी एग्ज़ाम भी नहीं कराया जा रहा।
बहुत लोगों को तो हो गया था शायद। जी।
वो पेंडिंग इसी वजह से आयोग के कारण।
जी।
तो अब आयोग का सिर्फ़ अ, अध्यक्ष और सदस्य वगैरह चुना जाना है और कुछ नहीं।
जी।
और उम्मीद है कि अप्रैल में हो जाएगा। तो
जी, जैसे उम्मीद इससे लगती है कि टी अ, जब ये टीजीटी हुआ था उसके बाद जूनियर का पेपर हुआ था, तो बहुत बच्चे जैसे टीजीटी जो दिए थे वही जूनियर भी दिए थे।
हुँ।
तो जैसे बहुत लोग निकल गए उसमें टीजीटी में और जीआईसी में भी निकल गए इसी की हुँ।
1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट, पहले का tgt pgt पेंडिंग था, उसके एग्ज़ाम वगैरह हुए हैं, जो एडेड वाले हुए हैं एग्ज़ाम, ठीक है?
जी। जी।
और फॉर्म हाँ, तो और फॉर्म भरवाए गए हैं, कुछ पेंडिंग भी है, तो कई चीज़ें चलती हैं, कई भर्तियाँ आती हैं, तो सब पर जब भी पढ़ा कीजिए जिसके बारे में, तो वो देखा कीजिए ना ये कौन-सी भर्ती है, कब की है।
उसके बाद जीआईसी हुआ था। जी।
कि सालों-सालों तक पेंडिंग रहते हैं भर्तियाँ, तो वो कन्फ्यूज़ करती हैं कि ये कौन-सा है।
जी, जी। जी, सर।
तो अभी जब जो पेंडिंग है वो सब क्लियर होगा, तो अभी जो aded Junior में कितने लोग होंगे, जो आपसे अच्छे नंबर लाए होंगे, लेकिन tgt pgt में कहीं सिलेक्शन हो जाएगा, वो तो यहाँ लेंगे नहीं एडमिशन।
जी। जी।
सॉरी यहाँ तो यहाँ तो जॉइन करेंगे नहीं, तो जब वो यहाँ जॉइन नहीं करेंगे तो अब अभी तो बहुत उलटफेर होना है।
वही इसी से थोड़ा उम्मीद लगती है। जी। जी।
तो अभी परेशान मत होइए अ, अप्रैल से नया सेशन शुरू हो रहा है, इसके बाद आयोग का गठन होगा।
हुँ।
फिर वो आयोग जब अ, काम शुरू करेगा, तो एक-एक करके सारी चीज़ें होंगी और एक चीज़ नज़र रखिएगा हमेशा जब भी जो है जब से ये गवर्नमेंट आई है योगी सरकार, जॉइनिंग देने वाला काम ये ज़्यादातर जुलाई के बाद करते हैं।
हुँ। जी। जी।
जी सर।
चाहे एग्ज़ाम कभी भी हो जाए हुँ, जुलाई के बाद शुरू करते हैं।
हुँ। जी।
तो अभी जो है उम्मीद मत कीजिए कि इधर कुछ होने वाला है, जॉइनिंग वगैरह जो भी होगा, क्योंकि अप्रैल में जॉइनिंग देने का कोई मतलब नहीं बनता।
जी।
अप्रैल में 1 महीना टीचर पढ़ाएगा, फिर छुट्टी हो जाएगा स्कूलों का।
हाँ, हाँ, हाँ। जी।
तो जनरली ये करते क्या है कि जुलाई या उसके बाद जो है जॉइनिंग वगैरह देते हैं ताकि जो है टीचर आएँ तो फिर कंटिन्यू स्कूल में पढ़ाते रहें।
हाँ, हुँ। जी, जी।
हुँ, तो अ, आयोग का गठन मान के चलिए कि अप्रैल में होता है, तो आगे जो प्रक्रिया होगी अ, लिस्ट विस्ट जारी करना, काउंसलिंग वगैरह या कुछ भी होगा, वो सब चलता रहेगा और जुलाई या उसके बाद ही जॉइनिंग होगी।
जी। जी, जी।
ठीक है, अपडेट लेते रहिए, ग्रुप में हैं कि नहीं आप?
हाँ, ग्रुप में हैं, तभी तो पता चलता है आपकी सारी बातें।
हुँ, बाक अच्छा, अच्छा और बाकी जो भी लोगों से बातचीत होती रहती है वो यूट्यूब पर डालते हैं, सुनते रहा कीजिए।
जी, हाँ, हाँ, सुनते हैं।
चलिए ठीक है और कुछ तो नहीं?
नहीं सर बस। हुँ।
चलिए ठीक है, रखें फिर?
ठीक है सर, थैंक यू।
हुँ, हुँ, वेलकम।